हेलो फ्रेंड्स, सो आज हम इंडियन पॉलिटी का 11th लेक्चर यहाँ पे शुरू करेंगे, CAA के बारे में जानेंगे। सो, जो इससे पहले यहाँ पे कल हमने लेक्चर नंबर 10 देखा था, उसमें हमने CAA के बारे में 1947 से लेके 1985 तक देखा था। सो, आज यहाँ पे जो पार्ट नंबर 2 है, इसमें हम 1985 से लेके 86 से लेके 2015 तक का हम यहाँ पे कवर करेंगे पार्ट नंबर 2 में। सो नेक्स्ट लेक्चर होगा यहाँ पे, तो उसमें हम टिल प्रेजेंट 2021 तक का कवर करेंगे। क्लियर है? सो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पे एक और बात कि पहले जो वीडियोस आती थी वो मंडे टू फ्राइडे आती थी, लेकिन अभी यहाँ पे मंडे टू संडे आया करेगी, जो वीडियोस होगी रेगुलर अपलोड की जाएगी। सो लास्ट लेक्चर में हमने जो CAA था 1985, तो यहाँ तक हमने कवर किया था। सो, आज हम देखेंगे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 1986। सो 1986 का जो संशोधन यहाँ पे किया गया था वो क्या किया गया था। सो, इसमें यहाँ पे जो सेक्शन नंबर 3 है, इसमें यहाँ पे चेंज किया गया था। वो चेंज क्या किया गया था, इससे पहले यहाँ पे जो सेक्शन नंबर 3 बाय बर्थ यहाँ पे जो कहता था कि अगर किसी का भी जन्म भारत में हुआ है तो उसे नागरिकता दी जाएगी, किसी का भी अगर जन्म भारत में हुआ है। लेकिन यहाँ पे जो 1986 का एक्ट यहाँ पे आया था, सो इसमें क्या बोला गया, अगर मदर या फादर कोई भी एक अगर भारत का नागरिक है या दोनों हो तो उसे यहाँ पे भारत की नागरिकता दी जाएगी अगर किसी भी बच्चे का जन्म भारत में हुआ है। तो ये यहाँ पे बोला गया था 1986 का जो एक्ट आया था। इसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट एक्ट आया था 1992 का, उसमें क्या बोला गया था, इसमें यहाँ पे जो सेक्शन नंबर 4 वंश के आधार पे जो नागरिकता दी जाती थी, पहले कैसे दी जाती थी कि मान लो कि अगर यहाँ पे किसी का भी जन्म यहाँ पे बाहर हुआ है, मान लो कि दुबई में किसी बच्चे का जन्म हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो फादर है अगर तो वो भारत का नागरिक है, तो यहाँ पे इस बच्चे को फादर के आधार पे यहाँ पे भारत में नागरिकता दी जा सकती है। अगर यहाँ पे बच्चे का जन्म मान लो दुबई में हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो फादर है वो भारत का नागरिक नहीं है, लेकिन जो मदर है ये भारत की नागरिक है। जब यहाँ पे एम्बेसी में जाएंगे कि यहाँ पे जो उनके बच्चे को भारत की नागरिकता दी जाए, तो यहाँ पे एम्बेसी में साफ जवाब दे देंगे कि यहाँ पे नागरिकता नहीं दी जाएगी। क्यों नहीं दी जाएगी? पहले कानून ये था कि जो फादर है ये भारत का नागरिक होना चाहिए, मदर भारत की नागरिक इससे कोई मतलब नहीं था पहले। लेकिन अब यहाँ पे क्या बदलाव किया गया, अब यहाँ पे जो फादर की जगह पे बोला गया कि मदर या फादर दोनों में से कोई भी अगर भारत का नागरिक है तो यहाँ पे बच्चे को वंश के आधार पे यहाँ पे नागरिकता दी जाएगी अगर वो एक साल के अंदर अंदर यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवा देते हैं, ठीक है। अगर बाहर है तो किसी भी एम्बेसी में, अगर भारत में है तो कोई भी जो इंडियन कॉन्सुलेट होगी तो वहाँ पे वो रजिस्ट्रेशन एक साल के अंदर अंदर करवा सकते हैं, तो उन्हें भारत की नागरिकता दी जाएगी। अब लेकिन यहाँ पे पहले फादर का कॉन्सेप्ट यहाँ पे था, लेकिन अब यहाँ पे मदर या फादर दोनों की एक यहाँ पे बात की गई थी। सो इसके पीछे कारण क्या था, इसके पीछे जो मेन कारण था वो ये था कि NCW national commission for women, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी, इसे ये बनाया गया था। कब बनाया गया था यहाँ पे, ये जो 1992 का 1992 में बनाया गया था, ठीक है। 1990 में यहाँ पे ये एक्ट पास हो, हो चुका था और उन्नीस सौ बानवे में ये अपना कार्य इसने शुरू कर दिया था। और इसी के तहत अब यहाँ पे ये वुमेन के लिए यहाँ पे बनाया गया था एनसीडब्ल्यू नेशनल कमीशन। तो इन्होंने यहाँ पे आवाज़ उठाई कि नहीं, मदर का भी यहाँ पे कॉन्सेप्ट होना चाहिए, ठीक है। राइट टू इक्वलिटी सभी को यहाँ पे लेके चलता है, ठीक है। तो आज के समय में आपको करंट जो चेयरपर्सन देखने को मिलेंगे वो देखने को मिलेंगे रेखा शर्मा, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए अदरवाइज, ठीक है, एनसीडब्ल्यू। तो इस प्रकार के यहाँ पे जो क्वेश्चंस हैं जो इंटरव्यू में पूछ लिए जाते हैं, सो यहाँ पे वुमेन एम्पावरमेंट, ठीक है, तो यहाँ पे ये एक टॉपिक बन सकते हैं, तो इसके बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। सो इसके बाद यहाँ पे हमने देखा 1992 का यहाँ पे जो एक्ट था, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पे कुछ इतना खास यहाँ पे सिटीजनशिप को लेके यहाँ पे नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे उसके बाद जो एनडीए की गवर्नमेंट आई, सो एनडीए की गवर्नमेंट ये 1998 से लेके 2004 तक यहाँ पे 6 साल यहाँ पे एनडीए की गवर्नमेंट देखने को मिली। और यहाँ पे जो असम में आपको देखने को मिलेगी जो सरकार थी यहाँ पे 2001 से लेके 2016 तक, तो यहाँ पे ये कांग्रेस की सरकार देखने को मिलेगी असम में, ठीक है। मतलब कि अब यहाँ पे देखेंगे कि किस प्रकार से 1998 से लेके 2001 तक यहाँ पे सेंटर और स्टेट सरकार किस प्रकार से यहाँ पे नागरिकता के लिए क्या-क्या कार्य करती है। और इस समय में यहाँ पे जो प्रधानमंत्री थे वो थे यहाँ पे अटल बिहारी वाजपेयी जी, ठीक है। तो यहाँ पे छः साल यहाँ पे जो सरकार रही थी, तो ये यहाँ पे प्रधानमंत्री थे। अब इनके द्वारा यहाँ पे जो सिटीजन्स के लिए यहाँ पे कार्य किए गए वो तीन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट कार्य इनके द्वारा किए गए थे। सो इन्हें हम वन बाय वन यहाँ पे देख लेते हैं। सो पहला यहाँ पे जो एनडीए गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे काम किया गया था वो किया गया था यहाँ पे पासपोर्ट।
entry into India amendment act 2000 किया गया था। अब यहाँ पे ये जो passport entry into India amendment act, यहाँ पे जो ओरिजिनल यहाँ पे जो एक्ट है ये आपको 1920 इसमें संशोधन किया गया था, ठीक है। तो एक यहाँ पे 1967 का भी देखने को मिलेगा, लेकिन जो पासपोर्ट एक्ट 1967 का देखने को मिलेगा उसमें यहाँ पे जस्ट ये बताया गया कि जो पासपोर्ट बनाने की प्रक्रिया होगी वो किस प्रकार से होगी। लेकिन यहाँ पे ये वाला जो एक्ट आया था 2000 में, अब इसमें जो ये प्रिंसिपल एक्ट था 1920 का, तो इसमें यहाँ पे संशोधन किया गया था। सो इसमें क्या क्या बातें यहाँ पे बोली गई थी। सो इसमें यहाँ पे बोला गया था अगर कोई भी पर्सन भारत में आ रहा है, कोई भी पर्सन अगर भारत में आ रहा है उसके पास पासपोर्ट होना चाहिए। अगर पासपोर्ट नहीं है तो क्या होगा यहाँ पे, तो इसमें यहाँ पे अमेंडमेंट किया गया था। जो सेक्शन थ्री है इसमें बोला गया था कि यहाँ पे जो पहले पनिशमेंट दी जाती थी वो तीन महीने के लिए दी जाती थी, और यहाँ पे फाइन भी था, और यहाँ पे या दोनों चीज़ें, ठीक है, दोनों में से कोई एक भी दिया जा सकता था यहाँ पे, या दोनों चीज़ें यहाँ पे दी जा सकती थी। यहाँ पे या तो कैद उसे तीन महीने की जेल होगी, या उसे फ़ाइन देना होगा, या दोनों चीज़ें यहाँ पे, ठीक है, अगर किसी के पास पासपोर्ट नहीं है। लेकिन अब यहाँ पे जो बदलाव किया गया था वो क्या किया गया था, अब यहाँ पे ये जो तीन महीने की यहाँ पे कैद थी, अब यहाँ पे ये इसे एक्सटेंड करके पाँच साल के यहाँ पे कर दिया गया था। और यहाँ पे जो फाइन था उसे पहले यहाँ पे दस हज़ार तक का फाइन यहाँ पे लगा सकते थे, लेकिन अब जो फाइन था उसे भी यहाँ पे एक्सटेंड किया गया, उसे दस हज़ार से यहाँ पे पचास हज़ार तक का यहाँ पे फाइन देना होगा अगर कोई बिना पासपोर्ट के यहाँ पे पकड़ा जाता है भारत में तो, या दोनों चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे ये बातें बोली गई। अगर और इसमें यहाँ पे ये भी बोला गया था कि अगर मान लो कि ये वाला पर्सन भारत में बिना पासपोर्ट के यहाँ पे पाया जाता है, तो पहले अगर तो यहाँ पे इसे जो सज़ा दी गई, या मान लो कि इसे फ़ाइन लगाया गया, तो इसे फ़ाइन यहाँ पे लगाया गया पचास हज़ार का यहाँ पे फ़ाइन लगाया गया, ठीक है। तो इसे सज़ा नहीं हुई, पचास हज़ार का फ़ाइन लगा के। लेकिन यहाँ पे फिर यहाँ पे अगर ये दूसरी बार यहाँ पे पकड़ा जाता है भारत में, ठीक है, यहाँ पे वापस चला गया, मान लो कि दुबई से आया था और फिर यहाँ पे आया, तो इसे फिर यहाँ पे जो अगर दूसरी बार पकड़ा जाता है तो ये जो अमाउंट होगी ये टू टाइम्स यहाँ पे डबल यहाँ पे ली जा सकती है, ठीक है, डबल दी पेनल्टी अगर वो फिर से वो अपराध करता हुआ पकड़ा जाता है तो, ठीक है, अगर उसके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी passport entry into India amendment act 2000। So ये पहला कार्य यहाँ पे एनडीए की गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे किया गया था। सो प्रधानमंत्री यहाँ पे कौन थे, अटल बिहारी वाजपेयी, और यहाँ पे जो होम मिनिस्टर थे वो थे यहाँ पे लाल कृष्ण आडवाणी जी, ठीक है। तो यहाँ पे जो सिटीजन्स के हम बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो सिटीजनशिप यहाँ पे किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है, यहाँ पे होम मिनिस्ट्री के अंडर आता है। तो होम मिनिस्ट्री के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, तो इस समय में कौन थे।
तो यहाँ पे जो दूसरा यहाँ पे काम किया गया था वो किया गया था यहाँ पे CAA 2003 यहाँ पे जो लाया गया था, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2003 का यहाँ पे जो था ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें भी बहुत ज़्यादा बदलाव यहाँ पे किए गए थे। सो यहाँ पे पहला बदलाव किया गया था यहाँ पे जो सेक्शन 2 है, सो इसमें यहाँ पे जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं उनकी क्या डेफिनेशन है, पहले डेफिनेशन नहीं थी यहाँ पे, अब इस डेफिनेशन को यहाँ पे बताया गया था यहाँ पे सेक्शन 2B में। तो यहाँ पे जो सेक्शन 2B, ठीक है, यहाँ पे नागरिकता कैसे मिलती है ये तो सेक्शन 3 से लेके सेक्शन 7 तक है यहाँ पे, ठीक है, और किस प्रकार से जाएगी वो 8 से लेके 10 तक है। लेकिन यहाँ पे जो सेक्शन नंबर 2 है उसमें बी में इलीगल माइग्रेंट की डेफिनेशन, ठीक है, ये हमने लास्ट में देखा था। सो इलीगल माइग्रेंट कौन होंगे, अगर किसी के पास पासपोर्ट, ठीक है, या रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स नहीं है, या अगर पासपोर्ट क्लियर है। सो यहाँ पे जो इलीगल माइग्रेंट्स ये हमने देख लिया था लास्ट में। सो एक्चुअल में क्या हुआ था कि जैसे ही यहाँ पे मैं पहुँचा तो इसके बाद यहाँ पे जो वीडियो है वो रुक गया था, यहाँ पे कैमरा उसके बाद नहीं चला, पूरी वीडियो यहाँ पे बन चुकी थी। बाद में देखा कि यहाँ पे मोबाइल बंद पड़ा था, ठीक है, तो इसलिए शुरू से फिर यहाँ पे बनानी पड़ रही है। तो I hope यहाँ पे सेक्शन 2 भी यहाँ पे समझ में आ चुका होगा कि यहाँ पे इलीगल माइग्रेंट के बारे में यहाँ पे बोला गया था। तो यहाँ पे जो सेक्शन नंबर 3 CAA 2003 में जो था, तो यहाँ पे जो सेक्शन नंबर 3 था, अब इसमें क्या था कि यहाँ पे जो सेक्शन नंबर 3 बाय बर्थ के बारे में बोलता था यहाँ पे कि यहाँ पे जो 1986 तक क्या था कि अगर किसी भी बच्चे का जन्म भारत में हुआ है तो वो भारत का नागरिक होगा यहाँ पे। लेकिन जो 1986 का यहाँ पे CAA आया था इसमें क्या बोला गया था, मदर या फादर दोनों में से कोई एक यहाँ पे भारत का नागरिक होना चाहिए, तभी यहाँ पे बच्चा वो जो पैदा होगा भारत में वो भारत का नागरिक होगा। लेकिन अब यहाँ पे क्या बदलाव किया गया यहाँ पे सेक्शन 3 में, इसमें बोला गया कि यहाँ पे दोनों भारत के नागरिक होने चाहिए, मदर या मदर फादर, या इनमें से कोई एक अगर भारत का नागरिक है, ठीक है, मान लो कि मदर यहाँ पे भारत की नागरिक है और लेकिन यहाँ पे जो फादर है, अब यहाँ पे ये इलीगल माइग्रेंट नहीं होना चाहिए। अगर ये इलीगल माइग्रेंट होगा तो नागरिकता नहीं दी जाएगी बच्चे को। अगर यहाँ पे ये इलीगल माइग्रेंट नहीं है तो यहाँ पे इसे नागरिकता दी जाएगी, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे बोलेगी सेक्शन 3 में। बस यहाँ पे इधर पेरेंट्स कोई भी मदर या फादर इलीगल माइग्रेंट नहीं होना चाहिए। और सेक्शन 5 और 6 में यहाँ पे ये बोला गया कि यहाँ पे अगर कोई भी इलीगल माइग्रेंट है वो यहाँ पे सेक्शन 5 और छः के तहत भारत का नागरिक यहाँ पे नहीं बन पाएगा। सेक्शन 5 में रजिस्ट्रेशन के तहत बोला गया, सेक्शन 6 में यहाँ पे नेचुरलाइजेशन के तहत बोला गया कि वो भारत का नागरिक नहीं होगा अगर इलीगल माइग्रेंट होगा।
सेक्शन सेवन ए यहाँ पे ये भी ऐड किया गया था, इसमें बोला गया था यहाँ पे ओसीआई के बारे में बोला गया है कि ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया, तो इसमें यहाँ पे कुछ यहाँ पे इस चीज़ को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था ओसीआई को 2003 के एक्ट के तहत, ठीक है। इसमें यहाँ पे seven A, seven B, seven C, seven D यहाँ पे ये चीज़ें देखने को मिलेगी, लेकिन ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इससे हम लास्ट टू लास्ट लेक्चर में देख चुके कि ओसीआई क्या था, ठीक है। ओवरसीज सिटीजनशिप ऑफ इंडिया मतलब कि जो आ, मूल निवासी, मतलब कि भारत में कभी ना कभी वो रह चुके हैं, भारत के निवासी नागरिक रह चुके हैं, लेकिन वो बाहर चले गए, तो उनके लिए यहाँ पे ये था ओसीआई, ठीक है। तो ये सब कुछ यहाँ पे था। अब लेकिन यहाँ पे ये साफ पता चल चुका था कि यहाँ पे जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं उन्हें यहाँ पे नागरिकता नहीं मिलेगी, नागरिकता नहीं मिलेगी ना तो बर्थ के आधार पे जो इलीगल माइग्रेंट है, ना ही रजिस्ट्रेशन के तहत, डिसेंट के तहत तो मतलब ही नहीं है, ना ही नेचुरलाइजेशन, किसी के तहत उन्हें नागरिकता नहीं मिल सकती। अब यहाँ पे इन्होंने एक फुल स्टॉप यहाँ पे लगा दिया था इस कानून के तहत, ठीक है। सेक्शन सेवन में तो यही बोला गया कि अगर बाहर की टेरिटरी को एक्वायर करते हैं तो उन्हें नागरिकता दी जाएगी, मतलब कि अगर कल को बांग्लादेश को ही हमने एक्वायर कर लिया, भारत में मिला लिया, तो तो वो कोई दिक्कतें नहीं है, वो तो सारे यहाँ पे भारत के नागरिक हो जाएंगे। क्लियर है? सो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। इसके बाद यहाँ पे जो सेक्शन 14A, इसमें भी यहाँ पे कुछ बदलाव किए गए थे। सो, यहाँ पे जो कुछ सिटीजन रूल यहाँ पे बनाए गए थे, वो सिटीजन रूल यहाँ पे देख लेते हैं क्या था। अब इसमें यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या करेगी, यहाँ पे जो nrc इसे मेंटेन करेगी और इसे यहाँ पे क्रिएट करेगी, और यहाँ पे जितने भी नागरिक हैं उन्हें यहाँ पे एक आइडेंटिटी कार्ड, एक आई कार्ड यहाँ पे इश्यू करेगी। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी, ठीक है। nrc npr का कॉन्सेप्ट यहाँ पे इसी में देखने को मिलेगा, लेकिन इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे जो नेक्स्ट यहाँ पे लेक्चर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बोला गया था। अब यहाँ पे क्या क्या बातें बोली गई थी, इसमें बोला गया था कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या करेगी, यहाँ पे वो रजिस्टर यहाँ पे एक तैयार करेगी जितने भी यहाँ पे भारत के नागरिक हैं सभी के लिए, और यहाँ पे जो नेशनल आई कार्ड्स होंगे वो इशू करेंगी, ये बात यहाँ पे बोली गई थी आई कार्ड के लिए। और यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या करेगी, यहाँ पे एक नेशनल रजिस्टर है जो वो मेंटेन करेगी सारे भारतीयों का, जितने भी भारत के निवासी हैं, और यहाँ पे वो एक नेशनल रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी इस चीज़ को भी यहाँ पे वो इस्टेब्लिश करेगी, ये भी यहाँ पे बोला गया था। इसके बाद जैसे यहाँ पे 2003 का CAA जैसे ही यहाँ पे ये शुरू हो जाता है, जैसे ही ये लागू हो जाता है, उसके बाद से ही, उसी दिन से और उसके बाद से ही यहाँ पे जो रजिस्ट्रार जनरल है अब इन्हें अपॉइंट किया जाएगा और यहाँ पे ये नेशनल रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी की तरह कार्य करेंगे, मतलब इन्हीं की देखरेख में सब कुछ किया जाएगा। और यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या करेगी, यहाँ पे जो ऑफिसर्स हैं, स्टाफ्स हैं, यहाँ पे वो भी नियुक्त कर सकती है। यहाँ पे ये जो रजिस्ट्रार जनरल हैं इनकी मदद के लिए कि किस प्रकार से यहाँ पे कार्य किया जाना चाहिए, किस प्रकार से nrc करवाना है, ये सारी जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी या फंक्शंस होंगे वो यहाँ पे अपॉइंट कर सकती हैं इन्हें, ठीक है। तो ये इतना यहाँ पे बोला गया था, ये जो रूल यहाँ पे 2003 में आए थे, ठीक है। सो आई होप आपको अभी तक यहाँ पे दो कार्य जो एनडीए के द्वारा किए गए थे, एक तो passport entry into India amendment act 2000, ठीक है, दूसरा यहाँ पे CAA जो 2003 का आया था, ठीक है, ये जो दो इंपॉर्टेंट कार्य थे। इसके बाद यहाँ पे फॉरेनर एक्ट 2004 आया था, ठीक है, फॉरेनर अमेंडमेंट एक्ट 2004 आया था। तो ये जो 1946 का एक्ट था इसी में कुछ यहाँ पे बदलाव किए गए थे। 1946 का जो एक्ट था, ठीक है, वही था। सो इसमें क्या था कि अगर कोई भी व्यक्ति, मान लो ये जो व्यक्ति है ये यहाँ पे शक हुआ कि ये भारत का नागरिक नहीं है, तो यहाँ पे जो गवर्नमेंट है अब वो यहाँ पे क्या कहेगी कि प्रूफ कर कि यहाँ पे तू भारत का नागरिक है। तो यहाँ पे इसे प्रूफ करना पड़ता था कि ये भारत का नागरिक है या नहीं, अगर नहीं है तो इसे इलीगल माइग्रेंट समझ के भगा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे रूल था जो फॉरेनर एक्ट था यहाँ पे। अब इसमें यहाँ पे क्या बदलाव किया गया, इसमें कुछ और यहाँ पे ऐड किया गया। इसमें सेक्शन 14A सब क्लॉज बी यहाँ पे ऐड किया गया। इसमें बोला गया कि यहाँ पे अगर कोई भी व्यक्ति भारत में एंटर करता है या भारत में रहता है, ठीक है, तो यहाँ पे बिना किसी वैलिड डॉक्यूमेंट्स, मतलब कुछ नहीं है उसके पास बिना डॉक्यूमेंट्स के, तो यहाँ पे उसे जो पनिशमेंट दी जाएगी वो क्या थी, पहले यहाँ पे जो सजा का प्रावधान था वो दो साल के लिए था, दो साल को यहाँ पे बढ़ा के यहाँ पे आठ साल यहाँ पे कर दिया गया था। पहले जो फाइन था वो कितना था, यहाँ पे दस हज़ार तक का था, अब इस चीज़ को भी यहाँ पे बढ़ा के कितना कर दिया, यहाँ पे पचास हज़ार तक यहाँ पे फाइन कर दिया था, ठीक है। या दोनों में से एक या दोनों ही यहाँ पे ये पनिशमेंट दोनों को यहाँ पे दी जाएगी अगर कोई वैलिड बिना डॉक्यूमेंट्स के भारत में घुसता है तो, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात बोली गई थी। और साथ में यहाँ पे ये भी बोला गया था कि अगर कोई भी इंडियन कोई भी इंडियन अगर इसकी मदद करता है, यहाँ पे मान लो कि कोई फर्जी यहाँ पे नकली कागज़ यहाँ पे बनवाने में इसकी मदद कर रहा है, ठीक है, या इसे रहने के लिए यहाँ पे देता है यहाँ पे, तो कुछ भी यहाँ पे अगर किसी भी प्रकार की यहाँ पे मदद करता है तो उसे भी यहाँ पे सजा दी जाएगी। तो ये भी यहाँ पे बोला गया था फॉरेनर एक्ट 2004 में। क्लियर है? सो आई होप आपको समझ में आया होगा कि एनडीए के द्वारा यहाँ पे जो रूल बनाए गए थे, यहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट रूल यहाँ पे उनके कार्यकाल में उन्नीस सौ अठानवे से लेकर 2004 तक वो क्या क्या थे।
तो इसके नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। अब यहाँ पे जो IMDT act था, यहाँ पे illegal migrant determination by tribunal act उन्नीस सौ तिरासी, ये जो एक्ट यहाँ पे इंदिरा गांधी की सरकार के द्वारा यहाँ पे जो लागू किया गया था, अब इसमें यहाँ पे बहुत सारी यहाँ पे कमियाँ थी। मतलब कि यहाँ पे इसे जो इलीगल माइग्रेंट थे उन्हें डिपोर्ट कर पाना, ठीक है, मतलब देश से बाहर निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुका था, ये जो एक्ट यहाँ पे लागू किया गया था, ठीक है। तो इसके बारे में मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था जो IMDT act था यहाँ पे इसमें क्या क्या था। इसमें यहाँ पे कोई भी व्यक्ति अगर लगता है कि ये सामने वाला जो व्यक्ति है ये इलीगल माइग्रेंट है, मतलब बांग्लादेश से या किसी और कंट्री से, ठीक है, भारत में आया है, तो असम में या वेस्ट बंगाल में आया है, तो वो क्या करना पड़ेगा, उससे पहले तो एक फॉर्म भरना होगा, ठीक है। पहले तो यहाँ पे दो कंप्लेंट्स होनी चाहिए, उसके बाद यहाँ पे फॉर्म भरना होगा। पहले पच्चीस रुपये था, बाद में इसे दस रुपये कर दिया गया था। और यहाँ पे अगर इस पर्सन को लग रहा है कि यहाँ पे ये वाला जो पर्सन है ये, और यहाँ पे पंद्रह जने ऐसे हैं जो कि इलीगल माइग्रेंट है, लेकिन यहाँ पे सभी के खिलाफ यहाँ पे नहीं आ, केस फाइल कर सकता था। इसमें यहाँ पे ये प्रावधान था कि जो एक व्यक्ति होगा वो मैक्सिमम यहाँ पे दस लोगों के नाम यहाँ पे ले सकता है इलीगल माइग्रेंट के, ठीक है। तो और यहाँ पे जो पुलिस थी अब उसे यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन वगैरह करने की, उसके घर पे यहाँ पे सर्च करने की भी इजाज़त नहीं थी, ना ही डिटेन करने की इजाज़त यहाँ पे पुलिस को दी गई थी यहाँ पे। और अगर यहाँ पे कोई केस यहाँ पे आगे ट्रिब्यूनल तक मान लो कि पहुँच जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे जो ट्रिब्यूनल, अब जैसे ही यहाँ पे ट्रिब्यूनल तक कोई केस पहुँचा तो वो क्या करेगा, यहाँ पे वो उस जगह को छोड़ के यहाँ पे कहीं दूसरी जगह में यहाँ पे रहने लग जाएगा। तो यहाँ पे जो ट्रिब्यूनल के द्वारा इसे यहाँ पे नोटिस यहाँ पे या कोई समन यहाँ पे भेजना होता था वो यहाँ पे नहीं पहुँच पाता था। तो ऐसे में यहाँ पे जो इलीगल माइग्रेंट थे वो यहीं भारत में रहते थे, तो इसे यहाँ पे निकाल पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल था यहाँ पे ये जो IMDT act था, ठीक है। इसके बारे में हमने लास्ट में यहाँ पे देखा था। सो यहाँ पे लेकिन जो असम गवर्नमेंट, अब यहाँ पे इन्होंने प्रयास किया यहाँ पे कि किसी प्रकार से IMDT जो एक्ट है अब यहाँ पे ये ख़त्म हो जाए, तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से यहाँ पे बोला कि यहाँ पे इसे रिपील करने के लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी बोला यहाँ पे कि किसी प्रकार से यहाँ पे IMDT को यहाँ पे रिपील किया जा सके, रद्द किया जा सके। तो जैसे यहाँ पे केस चल रहा था उसी वक्त यहाँ पे 2001 में क्या हुआ कि यहाँ पे इलेक्शन हुए असम में, तो कांग्रेस जो कांग्रेस की यहाँ पे सरकार बनी, कांग्रेस की सरकार बनी यहाँ पे।
तो यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे एक एप्लीकेशन दायर की कि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट पे कि यहाँ पे जो आईएमडीटी एक्ट है यहाँ पे ये सही है, इसे यहाँ पे रिपील नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन इसके बाद यहाँ पे 2003 में सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, एनडीए की सरकार थी यहाँ पे, तो इनके द्वारा यहाँ पे लोकसभा में यहाँ पे इस चीज़ को यहाँ पे रिपील कानून है यहाँ पे इसे पास करवाया गया, इसे रिपील करवाने के लिए, और यहाँ पे ये लोकसभा में पास भी हो गया क्योंकि यहाँ पे मेजोरिटी थी एनडीए सरकार की। और लेकिन यहाँ पे ये राज्यसभा में ये रिपील नहीं हो पाया, यानी कि पास नहीं हो पाया क्योंकि राज्यसभा में मेजोरिटी नहीं थी। इसी दौरान इससे पहले यहाँ पे एक रिट पिटीशन यहाँ पे दायर की गई, किनके द्वारा दायर की गई थी यहाँ पे, सर्बानंद सोनोवाल, यहाँ पे ये प्रेसिडेंट थे आशू के, ठीक है, ऑल असम स्टूडेंट यूनियन, ये यहाँ पे जो थे यहाँ पे प्रेसिडेंट 1992 से लेके 99 तक के यहाँ पे प्रेसिडेंट रहे। 2000 में यहाँ पे इनके द्वारा सुप्रीम कोर्ट में ये याचिका दायर की गई। यहाँ पे तीन जो जजेस की बेंच थी यहाँ पे, उन्होंने यहाँ पे फैसला सुनाया 2005 में। 2005 में जो फैसला सुनाया वो क्या बोला गया यहाँ पे, इस एक्ट को यहाँ पे अल्ट्रा वायरस यहाँ पे बोला गया, मतलब कि इसे नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया गया, शून्य यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया जब से यहाँ पे ये लागू हुआ है। और यहाँ पे ये बोला गया कि ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोला गया कि यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट की ड्यूटी है यहाँ पे कि यहाँ पे जो बॉर्डर्स हैं कंट्री के उन्हें डिफेंड करना, ये किन की यहाँ पे जिम्मेदारी है, सेंटर की जिम्मेदारी है। और यहाँ पे जो अवैध प्रवासी यहाँ पे लोग आ रहे हैं इन्हें रोकना, ये भी भारत सरकार की जिम्मेदारी है। और यहाँ पे जो भारत के नागरिक है जो उनकी लाइफ इसे सेफ करना, सिक्योर करना, ये भी यहाँ पे इनकी जिम्मेदारी बनती है। तो ये बातें यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोलेगी। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यहाँ पे और भी बातें बोली गई थी, कुछ एग्जाम्पल भी दी गई थी, जैसे कि यहाँ पे अर्थशास्त्र जो चाणक्य के द्वारा लिखी गई है, तो उसमें यहाँ पे जैसे लिखा गया कि जो एक राजा है, राजा के यहाँ पे जो कर्तव्य होते हैं वो क्या होते हैं, यहाँ पे इंटरनल और एक्सटर्नल यहाँ पे सभी यहाँ पे जो दायित्व होते हैं वो राजा के होते हैं, अंदरूनी और बाहरली यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे आर्मी जैसे राजा के पास यहाँ पे होती है कि किस प्रकार से यहाँ पे सिचुएशन को हैंडल करना है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी दी गई थी इसे, ठीक है, इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे आर्टिकल 355 का भी यहाँ पे इस्तेमाल किया था। सो आर्टिकल 355 में लिखा हुआ है कि जो सेंटर की जिम्मेदारी है कि स्टेट्स को प्रोटेक्ट करना, स्टेट्स को प्रोटेक्ट करना किन से प्रोटेक्ट करना, एक्सटर्नल एग्रेशन से और इंटरनल डिस्टर्बेंस से यहाँ पे प्रोटेक्ट करना, ये सरकार की जिम्मेदारी बनती है। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी।
अब यहाँ पे जो एक्सटर्नल एग्रेशन, यहाँ पे इसके ऊपर यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने खुल के चर्चा की थी। उन्होंने बोला था कि जो एक्सटर्नल एग्रेशन की बात यहाँ पे बोली गई है, इसका मतलब सिर्फ वॉर ही नहीं होता कि बाहर से यहाँ पे कोई कंट्री वॉर कर रही है। इसका मतलब यहाँ पे एक्सटर्नल अग्रेशन का मतलब यहाँ पे ये भी है कि बाहर से यहाँ पे इतने यहाँ पे लोग यहाँ पे भारत में आते जा रहे हैं आते जा रहे हैं, यहाँ पे रिसोर्सेज के ऊपर भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे खतरा उत्पन्न हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे उनका ही यहाँ पे कल्चर, क्यों, इसके पीछे कारण क्या है कि एक्सटर्नल एग्रेशन की जो बात यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला गया कि इतने सारे प्रवासी यहाँ पे भारत में आ रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे इंटरनल डिस्टर्बेंस यहाँ पे बिगड़ रही है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे सरकार की ये जिम्मेदारी भी है कि एक्सटर्नल एग्रेशन का मतलब यहाँ पे सिर्फ वॉर ही नहीं होता, यहाँ पे कि जो बाहर से इतने सारे लोग आ रहे हैं ये भी एक बहुत बड़ी समस्या यहाँ पे देश के सामने है। इसे यहाँ पे सेंटर सरकार को यहाँ पे कुछ करना चाहिए, कुछ निर्णय यहाँ पे लेने चाहिए। तो ये बात यहाँ पे बोली गई थी। और यहाँ पे ये बात भी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोली गई थी कि यहाँ पे ये जो दो लॉ हैं ये दोनों साथ में नहीं चल सकते। एक तो यहाँ पे जो आईएमडीटी, एक तो आईएमडीटी ये तो सिर्फ असम में यहाँ पे लागू था, दूसरा यहाँ पे foreigners act 1946 का ये पूरे भारत में यहाँ पे लागू था, ठीक है। ये दोनों जो एक्ट है यहाँ पे ये साथ में नहीं चल सकते, ये सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोला गया था। उसके बाद यहाँ पे 2005 का जो CAA आया था, तो इसमें यहाँ पे बेसिकली जो सेक्शन सेवन ए था, तो इसमें यहाँ पे जो प्रिंसिपल एक्ट था उसमें कुछ फैसिलिटी प्रोवाइड की गई थी। यहाँ पे इस समय में यूपीए की सरकार देखने को मिलेगी, ठीक है, कांग्रेस की प्रधानमंत्री यहाँ पे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, ठीक है। तो यहाँ पे ओवरसीज सिटीजनशिप जो इंडिया ओसीआई, ठीक है, इसमें यहाँ पे कुछ सुविधाएं यहाँ पे दी गई थी, ठीक है। तो ये थोड़ा बहुत यहाँ पे बदलाव किया गया था। इसके बाद यहाँ पे जो nrc, पहला nrc असम में करवाया गया था 2010 में, तो ये क्या था यहाँ पे, इसके बारे में देख लेते हैं। सो पहला अटेम्प्ट यहाँ पे करवाया गया था कि जो फॉरेनर्स हैं उन्हें डिटेक्ट किया जाए यहाँ पे, ठीक है, nrc यहाँ पे अपडेट किया जाए और बाहर किया जाए, तो इसे यहाँ पे असम में, ठीक है, करवाया गया था। सो इसके लिए यहाँ पे जो पायलट प्रोजेक्ट के थ्रू यहाँ पे दो यहाँ पे एरिया सेलेक्ट किए गए थे। यहाँ पे असम की जो दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन्हें सेलेक्ट किया गया था, एक तो यहाँ पे कामरूप और दूसरा था यहाँ पे बारपेटा, ठीक है। ये दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, कामरूपा, बारपेटा, ठीक है। तो इन्हें, तो ये आपको यहाँ पे कामरूपा देखने को मिलेगा, बारपेटा देखने को मिलेगा, इन दो डिस्ट्रिक्ट्स में असम की यहाँ पे ये nrc 2010 में करवाया गया था। लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रोटेस्ट वगैरह लोगों के बीच होने लगे, ठीक है। तो इस प्रकार की यहाँ पे सिचुएशन देखने को मिली यहाँ पे।
तो यहाँ पे क्या हुआ, मॉब अटैक, ठीक है, की वजह से यहाँ पे किनके ऊपर, जो आईएएस कमिश्नर ऑफिसर से इनके ऊपर यहाँ पे अटैक हुआ। तो पुलिस फायरिंग में यहाँ पे बारपेटा में चार लोगों के यहाँ पे जान चलेगी। तो यहाँ पे इस प्रकार की सिचुएशन बन चुकी थी कि यहाँ पे nrc को यहाँ पे करवा पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुका था, क्यों यहाँ पे बहुत सारे प्रवासी यहाँ पे आ चुके थे, इलीगली यहाँ पे जो रह रहे थे उनकी संख्या बढ़ती जा रही थी। तो यहाँ पे nrc करवा पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल इस समय तक यहाँ पे हो चुका था। अब यहाँ पे दो रिट पिटिशंस फाइल की गई थी, यहाँ पे जो संस्थाएं थी असम पब्लिक वर्क्स के द्वारा और यहाँ पे असम सनमिलिता महासंघ, ठीक है, इनके द्वारा। इनके द्वारा यहाँ पे बोला गया कि जो सेंटर सरकार है और जो स्टेट असम स्टेट सरकार है यहाँ पे, इनके द्वारा कोई कार्य यहाँ पे नहीं किए जा रहे कि nrc को करवाने के लिए कुछ नहीं यहाँ पे हो रहा। यहाँ पे 2013 में यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में या, याचिका यहाँ पे दायर की गई थी इनके द्वारा। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे जो दो जजेस यहाँ पे थे, यहाँ पे जस्टिस रंजन गोगोई और यहाँ पे जस्टिस यहाँ पे रोहिंटन, तो इनके द्वारा यहाँ पे जो ऑर्डर किया गया सेंट्रल सरकार को और स्टेट सरकार को कि यहाँ पे ये जो nrc अपडेशन का कार्य यहाँ पे इसे जल्द से जल्द किया जाए, ये ऑर्डर यहाँ पे सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट को दिया। लेकिन इसके बावजूद भी, ऑर्डर देने के बावजूद भी यहाँ पे सेंटर और स्टेट सरकार के द्वारा कोई कार्य नहीं किए जा रहे थे। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को लगा कि नहीं, अब यहाँ पे उन्हें ही यहाँ पे ये कार्य करवाने होंगे, खुद यहाँ पे कार्य करने होंगे। अब उनके द्वारा यहाँ पे क्या किया गया, 21 जुलाई 2015 को यहाँ पे उनके द्वारा यहाँ पे क्या बोला गया कि यहाँ पे जितनी भी अथॉरिटीज़ हैं यहाँ पे, ठीक है, कि उनके द्वारा ईमानदारी से मेहनत से यहाँ पे कार्य किए जाएंगे। यहाँ पे ये जो टास्क उन्हें दिया जा रहा है यहाँ पे nrc प्रिपेयर करवाने का अच्छे तरीके के साथ यहाँ पे ये कार्य सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोला गया। इसमें यहाँ पे आर्टिकल 144 का इस्तेमाल किया गया था। आर्टिकल 144 में यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पे जितनी भी अथॉरिटीज़ हैं सिविल और जुडिशल्स की, ये सारी यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की यहाँ पे मदद करेगी ये कार्य करवाने में, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को पता था यहाँ पे अब यहाँ पे सेंटर और स्टेट की यहाँ पे बस की बात नहीं है, अब हमें ही कुछ करना पड़ेगा। तो उन्होंने आर्टिकल 144 का इस्तेमाल करते हुए उन सभी की मदद से और सेंटर स्टेट की मदद से खुद यहाँ पे उनके द्वारा ये कार्य करवाया गया। 2015 में यहाँ पे nrc शुरू हुआ और 2019 तक यहाँ पे nrc nrc ये जो करवाया गया था। अब इसके बाद यहाँ पे लास्ट टॉपिक देख लेते हैं, CAA 2015।
तो यहाँ पे जो ओसीआई था, जो प्रिंसिपल एक्ट था, इसमें थोड़ा सा यहाँ पे बदलाव किया गया था यहाँ पे। तो इसमें एक नई स्कीम यहाँ पे इंट्रोड्यूस की गई थी, वो थी यहाँ पे overseas citizenship of India card holder, ठीक है। पहले ओसीआई था, अब यहाँ पे ओसीसी कर दिया गया था। इसमें यहाँ पे जो पीआईओ था प्लस यहाँ पे ओसीआई, ठीक है, दोनों को यहाँ पे मर्ज कर दिया गया था। तो यहाँ पे एक नई स्कीम यहाँ पे इंट्रोड्यूस की गई थी। पीआईओ जो था यहाँ पे ये 2002 में यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था, ओसीआई यहाँ पे 2005 में किया गया था, दोनों को मिला दिया गया था, ठीक है। सो ये हमने लास्ट टू लास्ट लेक्चर में देख चुके हैं। सो आई होप आपको यहाँ पे समझ में आया होगा। सो यहाँ पे जो नेक्स्ट यहाँ पे पार्ट होगा यहाँ पे, उसमें हम 2015 से लेके 2021 तक का यहाँ पे कवर करेंगे। सो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो देखेंगे, सो पार्ट नंबर थ्री, ठीक है। तो उसके बाद हम आगे मूव करेंगे। सो वीडियो अच्छा लगा तो सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है।